क्या रोहित, विराट और धोनी के लिए राम से बड़ा होगे अपना काम? जो चोट के बावजूद भी पहुँच जाते हैं IPL के मैदान, वो निवंतर के बावजूद क्यों नहीं पहुचे आयुद्या था? वैसे तो करते हैं बड़ी बड़ी बात, लेकिन आज अपने ही फैंस को इन सबसे बड़े क्रिकटरों ने कर दिया शर्मसार कुम्बले और जलेजा सही सीख लेते थोड़े बहुत संसकार कैसे देश और धर्म की बात आने पर छोड़ दिये जाते हैं सारे ज़रूरी का? जी देश के तीन हीरों हैं, इन तीन हीरों ने देश को बहुत मौके पर खुश होने का मौका दिया है बहुत सारे मैच ऐसे जिताए हैं जिसमें लोग खुशी से उचल पड़े थे इन में से धोई ने तो कोड़ो ग्रिकेट प्रेमियों की आँखों में खुशी के आशो भी लाए थे जब उन्होंने साल 2007 और 2011 का वर्ल्लकप जीता था लेकिन आज एक साथ इन तीनों ने अपने फैंस को इंशरमसार कर दिया है अपने सारे किये धरे पर पानी फिर दिया है अब वो लाखो कोड़ो फैंस जो इनके दीवाने थे इनको पूझते थे आज इन पर सवाल कर रहे हैं इनसे नफरत कर रहे हैं वहीं फैंस जिनके लिए ये तीनों अभी तक भगवान थे आज हैवान है क्योंकि इन तीनों ने एक ऐसी शर्मनाख हरकत कर दी है कि किसी को अपनी आखों पर यकीन नहीं हो रहा दरसल आपको तो पताई है आज पूरी दुनिया सिर्फ आयोध्या के तरफ नज़रे गड़ाय बैठी थी क्योंकि मौका ही कुछ ऐसा था 500 सालों की लंबी लड़ाई के बाद भगवान शीराम को अपना घर मिलने वाला था भगवान शीराम की प्राणप्रतिष्ठा थी भविराम मंदर में पूरी दुनिया के बड़े बड़े लोग पहुँचे थे इस देश की 500 सबसे बड़ी शक्सियते पहुची थी कई लोग तो बिना निमंतर के हजारों कुलिमेटर दूर से पैदल चलकर गाडियों से उल्टे पाओं आयोध्या पहुचे थे लेकिन हाईरे किस्मत तीन हमारे महानुभाव ऐसे हैं जिनको निमंतर के बावजूद भी दो मिनिट का समय नहीं मिला कि वो योध्धा चले जाएं ये वही रोहित विराट और धोनी हैं जो कई मौकों पर अपने देश का मान बढ़ा चुके हैं जब से खेल रहे हैं कई ऐसे मौके दिये हैं जब पूरा देश इनके लिए खुशी से जूमा है लेकिन आज इनी तीनों ने अपने देश का भी नाम डुबाया है अपना भी नाम डुबाया है और अपने फैंस को भी बहुत धक्का पहुचाया है क्या आपको पता है इन तीनों खिलारियों को राम मंदी ट्रस्ट की तरफ से नियोता भेजा गया था इस्पेशल इमिटेशन था कि आप तीनों इस खास मौके का साक्षी बनने के लिए आयोध्या नगरी पहुचें आपके लिए रहने खाने का सारा इंतिजाम कराया जाएगा बस आप पहुचिये तो सही लेकिन इन तीनों नहीं ना कटा ली इन तीनों के पास इतना भी समय नहीं था कि आयोध्या पहुच पाए इन के लिए बस यूँ समझ दिजिए इन तीनों के लिए भगवान शीराम से बढ़कर अपना परसनल काम था और वो भी तब जब इंडिया ही कोई सिरीज भी नहीं चल रही है टीम इंडिया को इंगल्याइन के खराफ 25 तारिक से टेस्स सिरीज खेल नहीं है और वो भी अपने ही घर पर उसके पावजूद कप्तान रोहिश शर्मा विराट को हुली और साती साथ जो इस वक सिरीज खेल भी नहीं रहे जो क्रिकेट से रेटायर हो चुके हैं यानि कि महिन सिंग धोनी इन तीनों ने जहमत नहीं उठाई कि दाम मंदिर ट्रस के निमंत्र का सम्मान रख ले पूरी दुनिया पहुँची थी अमिताब बच्चन पहुचे थे अनिल अम्मानी पहुचे थे मुकेश अम्मानी पहुचे थे सुईल भारती मित्तल पहुचे थे यहां तक की क्रिकेट जगत से अनिल कुमले रवीन जरेजा तक पहुचे थे अरे भाई रवीन जड़ेजा और अनिल कुमले से ही कुछ संसकार सीख लेते ये भी तो क्रिकेटर हैं ये भी तो आयोध्या पहुँचे इन में से रवीन जड़ेजा भी तो 25 सारी से टेस्स सीरीज खेलेंगे अगर वो पहुँच सकते हैं तो आप क्यों नहीं क्या आपके लिए भागवान शीराम से बढ़कर अपना काम है वो शीराम जिन से बनता दुनिया का काम है जो दुनिया की बिगड़ी बनाते हैं लेकिन आपके लिए उसी राम से बढ़कर अपना काम हो गया IPL का मैच होता तो लंगडी टांग से बहुच जाते आदी अदूरी फिटनेस के साथ बहुच जाते चोटिल होने के बावजूद बहुच जाते लेकिन भगवान शीराम के यहाँ जाना था तो पूरा फिट होने के बावजूद पूरा मौका होने के बावजूद टिकेट होने के बावजूद भी नहीं पहुँचे इसी वज़ा से आज पूरा सोशल मीडिया तमाम क्रिकेट फैंस इन तीनों से बहुत ज़्यादा नाराज है ऐसे में आप बताईए आपकी क्या राय है इन तीनों के आयोध्य धाम ना पहुँचने पाद जो भी आप लिखना चाहते हैं कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें